हलो गाइज वेलकम बेक मैं चैनल तो अभी यहाँ पर हम चार पाई की बुनाई की यह वाली डिजाइन का पार्ट टू सुरू कर रहे हैं और आगे की डिजाइन पार्ट वन में आपको मिल जाएगी अगर आपने नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लि एक रसी उठा ले फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाए वापस यहां तिन रसी दबाई फिर तिन रसी उठाकर एक रसी दबाई फिर पहले सेंटर में हमने सात रसी उठाए फिर एक रसी दबाई तिन रसी उठाए तिन रसी दबाई तिन रसी उठाए वापस तिन रसी दबाकर 3 रशी उठाए और एक रशी दबाए तो इस तरसी ये रशी हमने up the यह अर यह वाली रशी के साथ हमारी यह जो लहरे इस तरफ जा रही थी वहमारी से तो यह वाले रसी से हमारे चोटी लहरे मुड़कर इस तरफ हो जाएगी और यह वाला फूल यहाँ पर बंद हो जाएगा तो आप यह बात का ध्यान रखेगा तो गाइज अब यहाँ पर हम हमारे अगले रसी कंटिन्यू करते हैं तो अभी यहाँ पर हमने 16 नंबर की रसी कम्प्लिट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की एक रसी दबा ले फिर यहां तिन रसी उठाए और यहां एक रसी दबा ले फिर पहले सेंटर में पांच रसी उठाए वापस एक रसी दबा फिर तिन विड़ुदी वी रशी ओठाएं घरन में जाले है और में सेंटर के अंच ब करशाओ यो पर तेंद्रहें जा प्लीफ में चाहिए र系स प्वानने सेंटर के प्रॉश यो 007 फिर एक रसी दबाई, तीन रसी उठाए, तीन रसी दबाकर एक रसी उठाए, फिर तीन रसी दबाई, तीन रसी उठाए, आखिर में एक रसी दबा ले, तो इस तर रसी ये रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे, तो अब यहां पर हमने 17 न फिर तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाई और दो रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, वापस तिन रसी दबाई कर दो रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, एक रसी दबाई और में सेंटर में तिन रसी उठाई फिर एक रशी दबाई तीन रशी उठाए तीन रशी उठाए वापस तीन रशी दबाई तीन रशी उठाए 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 तीन र अमने शुरुवात में क्या क्या कि है Porque सिन्ड़ी दबाले फिर एक रसी उठाई तीन श्री नवालने सेंटर गार्वं कि एक करुमें यहां पर इस पर यहां पर यहां पर अमने सेνटर ही कि ईक रसी दबाई वापस एक रसी दावं और फिर यहां पर आमने तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाई कर तिन रसी उठाई फिर एक रसी दबाई और में सेंटर में एक रसी उठाई, वापस एक रसी दबाई फिर तिन रसी उठाए, तिन रसी दबाए, वापस तिन रसी उठाकर तिन रसी दबाए फिर आगे यहाँ पर एक रसी उठाए, एक रसी दबाए और एक रसी उठाए यहाँ पर फिर आगे यहाँ आमने क्या किया तिन रसी दबाए और तिन रसी उठाए फिर तिन रसी दबा कर तिन रसी उठाए फिर एक रसी दबाए और दुसरे वाले सेंटर की एक रसी उठाए वापस एक रसी दबाए फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए तिन रसी उठाकर तिन रसी दबाए फिर एक रसी उठाए और तिन रसी दबा ले तो इस तर रसी ये रसी हमने complete की है, अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अब यहाँ पर हमने 19 नमर की रसी complete की है, तो हमने शुरुआत में क्या क्या है, सबसे पहले शुरुआत की एक रसी उठा लो फिर तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, फिर तिन रसी दबाकर एक रसी उठाई फिर तिन रसी उठाई, तिन रसी उठाई, और पहले सेंटर की एक रसी दबाई फिर तिन रसी उठाए, तिन रसी दबाए, एक रसी उठाकर तिन रसी दबाए, फिर तिन रसी उठाए और तिन रसी दबाए, फिर तिन रसी दबाए, और एक रसी उठाए, फिर तिन रसी दबाए, फिर तिन रसी दबाए, फिर तिन रसी दबाए, फिर तिन रसी दबाए, फिर यहां दूसरे वाले सेंटर की एक रसी दबा ले, फिर तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाई, एक रसी उठाकर तिन रसी दबाई, वापस तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाई और एक रसी उठाई, तो इस तरह सी यह रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहां पर हम हमारे अगली रशी लेंगे तो अभी यहाँ पर हमने 20 नंबर की रशी कंपलेट की है तो हमने शुरुआत में क्या किया है समसे पहले शुरुआत की दो रशी उठा ले फिर तिन रशी दबाई दो रशी उठाई वापस तिन रशी दबा कर दो रशी उठाई फिर तिन रसी दबाई और यहां पहले सेंटर के हमने पांच रसी उठा ले फिर तिन रसी दबाई दो रसी उठाई वापस तिन रसी दबाकर दो रसी उठाई फिर यहां पर यह पांच रसी दबाई और यहां पर यह जो हमने पांच रसी दबाई है तो निचे दो फूल बनेगे तो यहाँ पर हमने किया कि यह वाले पांच रसी यहाँ पर यह पांच रसी हमने दबाए फिर दो रसी उठाए फिर वापस यहाँ तिन रसी दबाए दो रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी दबाए, दो रसी उठाकर तिन रसी दबाए और यहाँ दूसरे वाले सेंटर की पांच रसी उठा ले फिर तिन रसी दबाए, दो रसी उठाए वापस तिन रसी दबाए, दो रसी उठाए फिर तिन रसी दबाकर दो रसी उठाए तो इस तरह सी ये रशी हमने complete की है अब यहाँ पर हम हमारे अगली रशी लेंगे तो अभी यहाँ पर हमने एक किस्वे नंबर की रशी complete की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की तिन रसी उठाले फिर तिन रसी दबाई एक रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई और पहले सेंटर की यहाँ पर तिन रसी उठाले फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाई वापस तिन रसी दबाई और एक रसी उठाई फिर यहां पर तिन रसी दबाई एक रसी उठाई और तिन रसी दबाई फिर वापस एक रसी उठाले फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाई तिन रसी दबाकर यहां में सेंटर की तिन रसी उठाले फिर वापस यहां पर हमने तीन रसी दबाई, तीन रसी उठाई, तीन रसी दबाई पिर तिन रसी दबाई उठाई फिर तिन रसी दबाए तिन रसी उठाए और तिन रसी दबाकर यहां दुसरे वाले सेंटर की तिन रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी दबाकर एक रसी उठाए वापस तिन रसी दबाए और तिन रसी उठाए तो इस तरशी यह रसी हमने कंप्लेट की है अब यहा पर हमने 22 नंबर की रशी कंपलेट की है तो हमने शुरुआत में क्या किया है सबसे पहले शुरुआत की यहां एक रशी दबा ले फिर तिन रशी उठाए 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 फिर तिन रसी दबाई और मैं सेंटर की एक रसी उठाई, वापस तिन रसी दबाकर एक रसी उठाई, फिर आगे तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाकर एक रसी उठाई, फिर यहाँ पर तिन रसी दबाई और दुसरे वाले सेंटर की एक रसी उठा ले, फिर तिन रसी दबाए, एक रसी उठाए, वापस तिन रसी दबा का तिन रसी उठाए, फिर तिन रसी दबाए, तिन रसी उठाए, आखिर में एक रसी दबा ले, तो इस तो रसी ये रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंग फिर दो रसी उठाए, तिन रसी दबाए, वापस दो रसी उठाकर तिन रसी दबाए, फिर यहां में सेंटर में पांच रसी दबाए, फिर यहां पर पांच रसी उठाले, फिर तिन रसी दबाए, दो रसी उठाए, वापस तिन रसी दबाकर दो रसी उठाए, फिर यहां दूसरे वाले सेंटर की पांच रशी दबा लें फिर यहां पर हमने दो रशी उठाए तिन रशी दबाए वापस दो रशी उठाकर तिन रशी दबाए फिर तिन रशी उठाए और दो रशी दबाए तो इस तरशी यह रशी हमने कंपलेट की है अब यहां पर हम हमारी अगली रसी लेंगे तो अभी यहाँ पर हमने 24 वे नमर की रसी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की यहाँ तिन रसी दबा ले फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए और एक रसी उठाए फिर वापस तिन रसी दबाए और तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए तिन रसी उठाकर में सेंटर की तिन रसी दबा ले। अगली रसी लेंगे। तो अभी यहाँ पर हमने 25 भी नमर की रसी चाहता है। उठाले। फिर 3डबाय 3टशी उठाएं, वापस 3डबाकर 3डशी ईठाएं, फिर 3डबाय 1चा उठाएं, यहां पहले सेंटर की 1 शी दबाई yagarशी बाई वापस 3डबाकर 3डशी उठाएं फिर तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, वापस तिन रसी दबा कर तिन रसी उठाई, फिर तिन रसी दबाई, एक रसी उठाई, फिर यहां में सेंटर के एक रसी दबाई और एक रसी उठाई, फिर आगे तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी दबा कर तिन रस फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाए वापस तिन रसी दबाई और एक रसी उठा ले तो इस तर रसी यह रसी हमने कंप्लेट किए अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे अब ही यहाँ पर हमने 26 वे नंबर की रशी कंप्लिट किये तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की दो रशी उठा ले फिर तीन रशी दबाए तीन रशी उठाए फिर तीन रशी दबाए और यहाँ पहले सेंटर में तीन रशी उठाए वापस तिन रसी दबाए और यहां दो रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी उठाए और यहां पर पांच रसी दबाए फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए और दो रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए और में सेंटर में तिन रसी उठाए वापस तिन रसी दब फिर दो रसी उठाए, तीन रसी दबाए, तीन रसी उठाए, आखिर में दो रसी उठा ले तो इस तरह से ये रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहाँ पर हम हमारी अगली रसी लेंगे तो अब यहां पर हमने 27 वे नमबर की रशी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की 3 रशी उठा ले फिर 3 रशी दबाई, 3 रशी उठाई, वापस 3 रशी दबाई और 1 रशी उठाई फिर यहां तिन रसी दबाई फिर पहले सेंटर में तिन रसी उठाई वापस तिन रसी दबा कर एक रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाई और यहां पर यहां पर यहां वाली सात रसी दबाई फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाई और एक रसी उठाए फिर तिन रसी दबाई में सेंटर में तिन रसी उठाए वापस तिन रसी दबा कर एक रसी उठाए फिर तिन रसी दबाई तिन रसी उठाए और ये वाली सात रसी दबा ले फिर तिन रशी उठाए तिन रशी दबाए एक रशी उठा कर तिन रशी दबाए और यहां दुसरे वाले सेंटर की तिन रशी दबा ले फिर तिन रसी दबाई एक रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई कर तिन रसी उठाई वापस तिन रसी दबाई और तिन रसी उठा ले तो इस तर रसी ये रसी हमने कंप्लेट की है अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अब यहाँ पर हमने 28 स्वे नमर की रशी कंप्लेट की है, तो हमने शुरुआत में क्या क्या है, सबसे पहले शुरुआत की एक रशी दबा ले, फिर तिन रशी उठाए, तिन रशी दबाए, वापस तिन रशी उठाए, फिर तिन रशी उठाए, और यहाँ पहले सेंटर में तिन रसी दबाए वापस तिन रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी उठाए और यहां चार रसी दबाए फिर एक रसी उठाए चार रसी दबाए तिन रसी उठाए और यह दूसरे वाले सेंटर की तिन रसी दबा ले फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए ति तो इस तरह आपर हम हमारी अगली र liquidity लें गर और पहले सेंटर में तिन रसी दबाए, वापस दो रसी उठाए, फिर तिन रसी दबाए, तिन रसी उठाए, एक रसी दबाकर वापस यहां चार रसी उठाए, फिर यहां एक रसी दबाए, चार रसी उठाए, वापस एक रसी दबाए, फिर तिन रसी उठाए, तिन रसी और दो रसी उठाए फिर यह दूसरे वाले सेंटर की तिन रसी दबाए वापस दो रसी उठाए फिर वापस तिन रसी दबाए तिन रसी दबा कर तिन रसी उठाए आखिर में दो रसी दबाए तो इस तर रसी रसी हमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम हमारे अगली रसी ले फिर तिन रसी उठाए और ये पहले सेंटर की तिन रसी दबाए वापस यहां तिन रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी उठाए और एक रसी दबाए फिर यहां पर यह वाली सात रसी उठाए फिर एक रसी दबाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाई कर तिन रसी उठाई फिर में सेंटर में तिन रसी दबाई, वापस तिन रसी उठाई फिर तिन रसी दबाई, तिन रसी उठाई और यहां एक रसी दबाई फिर ये वाली 7 रसी उठाए, वापस 1 रसी दबाए, फिर 3 रसी उठाए कर 3 रसी दबाए फिर 3 रसी उठाए और ये दुसरे वाले सेंटर की 3 रसी दबाए वापस 3 रसी उठाए, 3 रसी दबाए, 3 रसी उठाए कर 3 रसी दबाए 15 रशी उठाई और 1 रशी दबाई तो इस तरह से ये रशी हमने complete की है अब यहाँ पर हम हमारी अगली रशी लेंगे तो गाइज अभी यहाँ पर हमने 31 नमबर की रशी complete की है और इस रशी के साथ ही यहाँ पर यह वाली जो डिजैन है यह हमारी repeat होना शुरू होगी यानि के पहले नमबर से लेकर यहाँ तक यह हमारी 30 रशी और यह 31 नमबर की रशी सबसे पहले तो यहाँ पर हम clip लगा देंगे तो यह वाली clip हमने यहाँ पर लगा दी और 31 नमबर की रशी हमने कैसे लिहे तो यहाँ पर यह जो पहले नमबर की रसी है, यही पहले नमबर की रसी हमने 31 नमबर पर repeat की, यानि कि अब यहाँ पर क्या होगा 31 नमबर की रसी से, यह 31 नमबर की रसी से सारी डिजाइन हमारी repeat होगी, और पहले से लेकर यहाँ जो 30 रसी हमने बुनाई की है, यही 30 रसी हमा को एक ज्यान में रखनी है कि जब आप ये वाली डिजाइन की यहां पर रिपिट करके बुनाई करते हैं तब आपको ये बुनाई में कोई चैंज नहीं करना है उसके लिए आपको ко क्या करना है उसके लिए आपको वीडियो को रिवाइंड करकर वापस से पहले नमबर से देखना है और जब हमारी 30 रसी खतम हो जाती है तो आपको बिना कन्फुज हुए क्या करना है पहले नमबर की रसी वापस से स्टार्ट करनी ही तो आप वीडियो को रिवाइंड करेंग वापस से पहले नमबर की रसी देखेंगे और फिर ही आप 31 नमबर की रसी पर वही रसी आप रिपीट करेंगे और उसके बाद 32 नमबर पर तो 32 नमबर पर वापस से वीडियो को रिवाइन करेंगे और दो नमबर की रसी देखेंगे और यही दो नमबर की रसी 32 नमबर पर रिपीट करेंगे इस तरह से तीन नमबर की 33 नमबर पर तो इस तरह से आपको step by step हर रसी को अच्छे से देखना है समझना है और फिर ही repeat करना है ताकि आपकी design अच्छे से बने और कोई भी confusion ना रहे तो guys एक बार हम यह वाले design repeat करकर भी देख लेते हैं तो देखे guys यह वाले design हमने एक बार repeat कर ली है तो इसका look कुछ है इस तरह से आ रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पी हमने यहाँ पर design बुनाई की थी वो बुनाई हमारी complete हो गई तो हमने क्या किया किया कि जीस तरह से हमने शुरुआत की यह तीस रसी ली थी यही तीस रसीों में हमें बिना कोई change की यहाँ पर repeat की तो आपको क्या करना है आपको यह बात ज्यान में रखनी है कि यह हमारे 31 नमबर की रसी है यहाँ से हमारी design repeat हो थी और अब यह हमारे यहाँ पर पहले नमबर की रसी बन गई और इस वाली रसी से शुरुआत की यह जो तीस रसी है पहले से लेकर यहाँ तक की यह जो तीस वापस यहां पर हमारी repeat होगे तो इस तरह से guys हमें क्या करना है हमें शुरुआत की 30 रश्यों को repeat करकर पूरी चारपाई में ये design continue कर लेनी है लेकिन आपको एक बात ध्यान में रखनी है वो ये कि यहां पर क्या करना है जो भी यहां पर आपने शुरुआत में बुनाई की यही रश्या जो 30 रश्य है जब यहां पर हम repeat करते हैं तो उसमें कोई change नहीं करना है अधर्वाज हमारे design सही से नहीं बेठेगी तो उसके लिए हम क्या करेंगे हम शुरुआत से वापस से वीडियो को rewind करकर पहले नमबर से देखेंगे step by step वापस से हम हर रश्य को यहां पर repeat करेंगे तो इस तरह से यह वाले design हमारे बनकर तयार हो जाएगी तो guys यह वाले design आगे हम continue करकर देख लेते हैं तो देखे guys यह वाले design हमने पूरी चारपाई में complete कर दी है और यह उसका पूरा लोगी यह हमारे शुरुआत की तीस रश्यों की design है जो 31 नमबर से repeat होगी तो यहां 31 नमबर की रशी पर हमने clip लगाई और अब यह हमारे पहले नमबर की रशी बन गए और वापस यहां पर हमने किया कि पहले नमबर से यह वाले design को यहां से repeat किया है तो यहां पर हमने clip लगाई और यहां से लेकर यहां तक यहां तक वापस हमारे 30 रशी repeat हुई है अब वापस यहां पर हमने क्लिप लगाई और फिर यहां पर आखिर तक यहां पर जितनी भी रशी होती है वो हमें कम्प्लिट कर दे तो गाइज यहां पर यह उसका पूरा लुक है अगर आपको डिजाइन अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेर क मिल जाएगी जिसमें पीड़े में भी बहुत सारी वेराइटी है तो गाइस चैनल तर प्लेलिस पर जाकर विजिट कीजिए वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद गाइस